हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ pake hue aam से बहुत ही बेहतरीन मिठाई। आज की ये recipe है raksha Bandhan स्पेशल। आप इस raksha Bandhan पे ये recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये recipe आपको और आपके परिवार को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली। तो चलिए देर किस बात की, जल्दी से करते हैं वीडियो को शुरू। और यहाँ पर मैंने ले लिया है ये दो पके हुए मीडियम साइज़ का आम। आपके पास कोई सा भी आम अवेलेबल हो आप ले सकते हैं, बस आम पका हुआ होना चाहिए। फिर उसके बाद हमें इस तरीके से आम का छिलका बिल्कुल अच्छी तरीके से उतार लेना है। फिर उसके बाद हमें इसे छोटे-छोटे से क्यूब से हम क्यूब्स में हमें ना आम को कट करना है। तो गाइस आप लोग ना एक बार ना इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप independence day पे बनाइए या फिर आप बनाइए raksha Bandhan पे, या फिर आप ऐसे भी एक बार आप बना करके ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही मज़े की लगती है। बनने के बाद इसे कोई भी नहीं कह सकता है कि इस recipe को आपने आम से बनाया। बहुत ही बेहतरीन मिठाई बनकर ये तैयार होती है। आप लोग एक बार आप लोग इस raksha Bandhan से पहले आप इसे ट्राई कर लीजिए, आपको ये बहुत पसंद आएगा। तो यहाँ पर मैंने दोनों आम को मैंने इस तरीके से कट कर लिया। लिया है मैंने मिक्सर जार, उसमें मैंने डाल लिया है। फिर उसके बाद यहाँ पर मैंने लिया ऑरेंज फूड कलर, आप डाल भी सकते हैं या फिर आप इसे स्किप भी कर दें, बस मैंने कलर के लिए डाला है। उसके बाद हमें इस तरीके से इसका पेस्ट बना लेना है। यहाँ पर मैंने लिया एक बर्तन, इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी, फिर इसमें डालेंगे आधा कप हम दूध, और दूध को हम काफ़ी अच्छी तरीके से बॉईल होने देंगे। जब ये अच्छे तरीके से यहाँ पर बॉईल आने लगा है, आप देख सकते हैं, और ये बॉईल देखिए हो गया है हमारा दूध। उसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच के लगभग चीनी। आप अपने हिसाब से आप चीनी को आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं, है ना। किसी को ज़्यादा मीठा पसंद होता है, किसी को कम मीठा पसंद होता है, तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही चीनी यहाँ पर डालिएगा। उसके बाद हमें चीनी को थोड़ा सा मेल्ट होने देना है। जब यहाँ पर चीनी हमारी अच्छे से मेल्ट हो जाएगी दूध में, फिर उसके बाद हम डालेंगे इसमें नारियल का बुरादा। यह आपको किसी भी ग्रोसरी स्टोर पे बहुत ही ईज़िली ये मिल जाएगा। नॉर्मली हर स्टोर पे ये अवेलेबल होता है, आपको ये हाँ, कहीं पे भी ये बहुत ही ईज़िली मिल जाएगा। तो बस इसे हमें डालकर गैस के मीडियम फ्लेम पे हमें काफ़ी अच्छी तरीके से इसे हमें थोड़ा सा सुखाना है। आप जैसे ही आप कोकोनट आप डालिएगा ना, उसके बाद ये अपने आप ही ये थोड़ा सा गाढ़ा होने लगेगा, सूखने लगेगा। और जब आप देखेंगे कुछ इस तरीके स्टेज पे आ जाए तो आपने क्या करना है, पिसा हुआ जो आम हमने लिया था उसको हमें इसमें डाल देना है। डाल के हमें इसको काफ़ी अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर लेना है, बिल्कुल अच्छी तरीके से। और यहाँ पर आपको गैस का फ्लेम लो कर देना है। फिर उसके बाद आप जब अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिएगा, फिर उसके बाद आपको गैस का फ्लेम मीडियम रखना है और हाई टू मीडियम फ्लेम पे आपको इसे काफ़ी अच्छी तरीके से सुखाना है। इसको सुखाने में मैं ये नहीं कहूँगी कि बहुत जल्दी ये सूख जाएगा, लेकिन इसको सुखाने में आपको लगभग पाँच से दस मिनट तो लगेगा ही।
और जब ये देखिए जब ये सूखने लगेगा तो कुछ ये इस तरीके का हो जाएगा। ये आपका जो पैन है काफ़ी अच्छी तरीके से ये नीचे से छोड़ने भी लगेगा और ये आपस में एक डो की तरह ये बनने लगेगा। तो बस थोड़ा सा हाथ पे लेके आप इस तरीके से घुमा के देख लीजिए, लड्डू जैसा बन रहा है, हाथ पे नहीं चिपक रहा है, तो हमारा ये बिल्कुल अच्छे तरीके से रेडी हो गया। अब हम इसे एक बर्तन में निकाल के इसको हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक हम इसका जो है फिलिंग तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया दो बड़े चम्मच कोकोनट, यहाँ पर मैंने लिया दो बड़े ही चम्मच को मिल्क पाउडर, फिर उसके बाद मैंने यहाँ पर लिया टूटी फूटी। आप टूटी फूटी की जगह ड्राई फ्रूट भी ले सकते हैं। इसमें डालना है थोड़ा सा बाइंडिंग के लिए दूध। दूध को हमें डाल के अच्छे से थोड़ा सा हमें इसको बाइंडिंग कर लेना ताकि काफ़ी अच्छी तरीके से बाइंडिंग हो जाए, यानी कि ये भी एक लड्डू की तरह बन पाए। तो यहाँ देखिए हमारा जो ये फीलिंग भी काफ़ी अच्छी तरीके से बनकर रेडी हो गया। अब इस फीलिंग को हम क्या करेंगे, थोड़ा सा हमें इसको छोटा छोटा सा हमें इस तरीके से ये देखिए इस तरीके से हमें बॉल बना के तैयार कर लेना है। तो बस इसी तरीके से मैं सभी बॉल को बना के तैयार कर लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने बॉल को बना लिया, इस तरीके से आप देख सकते हैं हमारा बॉल फिलिंग वाला बनकर तैयार हो गया है। तो हमें क्या करना है, थोड़ा सा हमें ये मैंगो वाला मिक्सचर लेना है, उसके बाद हमें फिलिंग लेना है, इस तरीके से इसे बीच में डालना, फिर इसको ऊपर से इस तरीके से कवर कर देना है। तो ये देखिए हमारी बन गई ना कितनी प्यारी और बेहतरीन मिठाई, खाने में बहुत ही टेस्टी, बहुत ही कोकोनट वाला जो फ्लेवर है ना बहुत ही अमेजिंग आता है। आप लोग एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये recipe बहुत ज़्यादा ही पसंद आने वाली है। तो बस इसी तरीके से मैं सभी बॉल्स को कवर करके इस तरीके से बना करके तैयार कर लेती हूँ। तो ये लड्डू हमारा आम का बना हुआ बहुत ही अमेजिंग दिखने में भी लग रहा है और खाने में बहुत ज़्यादा यमी यमी है। आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ट्राई करके मुझे ज़रूर फीडबैक दीजिएगा कि आपकी recipe कैसी बनी और इसका टेस्ट आपको कैसा लगा। और मैं आपको ये कट करके दिखा रही हूँ, देखिए ये अंदर से कितना परफेक्ट बनकर ये तैयार हुआ है। ये देखिए आप किसी के आगे रख देंगे ना बनाकर, कोई नहीं पहचान पाएगा इसे आपने आम से बनाया है या फिर आपने इसे घर पर बनाया। बिल्कुल बाहर से भी मिलने वाली बहुत ही बेहतरीन मिठाई है। आप बिना केमिकल के आप घर पर ही बहुत ही आसानी से हेल्दी मिठाई बनाकर आप तैयार कर सकते हैं। तो बताइए फ्रेंड्स कैसी लगी recipe, अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दीजिएगा, इससे मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक मिल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।